हलो दोस्तों एक बार फिर्स ब्लॉक बस्टर हिंदी मूवी में आपका स्वागत है दोस्तों आज की मूवी है आनंद इसके मुख्या भीनेदा, अमिदाम बच्चन और राजश खन्ना थी बहुत ही अच्छी मूवी है दोस्तों तो शुरू करते हैं तो दोस्तों आनंद मुवी वर्त्मान से शुरू होती है और कैंसर के विशे सक्गे डॉक्टर भासकर बेनर जी अमिता बच्चन को साइतिक पुरुषकार से सम्भानित किया जा रहा है कि उसने आनंद जैसे उपन्यास की रजना की और डॉक्टर भासकर अपनी सफाई में कह कहता है कि यह उसकी डायरी के कुछ पन्य है और वह कोई लेखक नहीं है और यह उपन्यास सही घटना उपर अधारित है अब फिर्म अतीत में चली जाती है जब एक जुजारू डॉक्टर भासकर बेनर जी मुंबई की जोपर पट्टी में मरीजों की देखबाल कर रहा है और देखता है कि वह किसी के लिए कुछ भी करने में अक्षम है वहीं उसके दोस्ट डॉक्टर परकास कुलकरनी रमेश देव का जमा जमाया अस्पताल है जो बिन बीमार मरीजों को भी देख लेता है और उनसे अच्छी रखम एटता है जबकि गरीब मरीज जो की बासकर वह बिना पैसे सारे टेस्ट करवा देता है एक दिन प्रकास को दिली से उसके एक इस्त्री रोग विश्य सके डॉक्टर तरवेदी का खता आता है कि वह अपने दोस्त आनंद राजिश खन्ना को उसके पास बेज रहा है प्रकास आनंद से कुछ साल पहले मिला था और उसक आ दमकता है और अपनी मजाग की आदस शुरू कर देता है जिससे बासकर को गुस्सा आ जाता है वह आनंद से पूचता है कि उसे मालूम भी है कि उसे क्या भी मरी है तो आनंद उसे बताता है कि उसे कैंसर है और वे जादा से जादा छे महीने ही जिन्दा रहेगा यह सुन प्रेम को जाहिर करने की उसमें हिम्मत नहीं है आनंद एक पहलवान दारा सिंग की मदद से रैनू की मा दुरुगा कोटे से मिलकर बासकर और रैनू का रिस्ता पक्का करवा देता है इसी दोरान आनंद की मुलाकात एक रंगमंच कलाकार इसा भाई सूरत वाला जॉनी वॉक श्रक्र से होती है उससे कुछ सेमवान स् πε्राशकर के कर देता है अब आनंद की तविए दिन बेदं गरती जाती है और एक दिन भिस्तर पर लेड़ जाता है नोकर किसी करिश्बीर की थलास में किसी होमयोपैधिक डॉक्टक के पास जाता है और अपने पीच्श प्रकास औ पर फिल्म खत्म हो जाती है दोस्तों यह दिल को जगजोड दैने वाली फिल्म है जिसमें एक इमानदार डॉक्टर की अपने मरीज को ना बचा पाने की मजबूरियों का चित्रन है तता एक मरीज की जिन्दा दिली का चित्रन भी वकूवी किया गया है तो दोस्तों आनंद बिच्चर देखने का आपको मौका मिले तो अवश्य देखना क्योंकि एक बहुत ही बहतरीन मुवी है खासकर इसका जो अंत है वो बहुत ही अच्छा